Hello everyone, welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं computer science class six का लेसन नंबर थ्री का पार्ट टू वीडियो। ठीक है, इस चैप्टर का नाम है basic of working with computers, यानी कि कंप्यूटर के साथ काम करने की मूलभूत बातें। ठीक है, जो मूल बातें हैं। तो बच्चों, अगर आपने इस चैप्टर का पार्ट वन का वीडियो ना देखा हो तो मैं सजेस्ट करूंगी कि पहले आप उसे जाकर देखें। ठीक है, क्योंकि उस वीडियो में जो है हमने काफी सारे टॉपिक्स जो है वो कवर कर लिए थे। ठीक है, जो टॉपिक हमने उस वीडियो में कवर किए था वो वो है इंट्रोडक्शन, ऑपरेटिंग सिस्टम, कि ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो क्या होता है, कैसे काम करता है, स्टार्टिंग कंप्यूटर सिस्टम, कंप्यूटर को आप किस तरीके से स्टार्ट करते हैं, डेस्कटॉप के बारे में जाना था हमने और उसके कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं उसके बारे में जाना था। ठीक है, वर्किंग विद विंडोज एप्लीकेशन, ये टॉपिक हमारा जो है वो चल रहा था, जिसमें कि हम जो है वो नोटपैड के बारे में डिस्कस कर चुके थे। ठीक है, तो हमारे साथ एंड तक जुड़े रहिएगा क्योंकि हमने इस वीडियो में जो है वो प्रैक्टिकल नॉलेज भी देना है। ठीक है, हम सिर्फ थ्योरी नहीं करेंगे बल्कि प्रैक्टिकली किस तरीके से उन चीजों को चलाया जाता है वो भी जानेंगे, क्योंकि बहुत से स्कूल कंप्यूटर की सिर्फ थ्योरी कराई जाती है, प्रैक्टिकल नॉलेज जो है वो नहीं दी जाती, या दी जाती है तो बच्चों के पास नहीं होती। ठीक है, तो हम जो है इनको जो है प्रैक्टिकली किस तरीके से काम करेंगे वो भी हम इसमें देखेंगे। ठीक है, तो आइए चैप्टर जो है अपना वहीं से कंटिन्यू करते हैं। तो सबसे पहला जो है हमारा वर्ड पैड। ठीक है, this is a rich text format word processor. We can create a document with formatting using this application. ये जो है वो टेक्स्ट फॉर्मेट है। टेक्स्ट फॉर्मेट मतलब जिसमें कि आप टेक्स्ट जो है वो लिख सकते हैं। ठीक है, वर्ड प्रोसेसर की तरह काम करता है। We can create a document with formatting using this application. हम इसमें जो है वो जो भी हमारा डॉक्यूमेंट है, ठीक है, उसमें चेंजेस लेकर आ सकते हैं। ठीक है, this application can be used to write letters और to create document with text data only. तो इसमें जो है हम सिर्फ टेक्स्ट से रिलेटेड, जैसे जो भी आपका कंप्यूटर मटेरियल भी इस टाइम दिख रहा है वो भी टेक्स्ट है। ठीक है, तो अगर हमने कोई लेटर टाइप करना है, कोई डॉक्यूमेंट टाइप करना है जिसमें कि टेक्स्ट है, वो ही डेटा जो है इसके अंदर एंटर जो है वो किया जा सकता है। Graphics like chart, pictures, clip art etcetera can not be inserted in it. और इसके अंदर हम अगर चार्ट लगाना चाहें या पिक्चर्स लगाने चाहें, ठीक है, या कोई जो है वो छोटी सी इमेज जो क्लिप आर्ट कहते हैं जिसे, ठीक है, वो लगाना चाहें तो वो चीज जो है वो नहीं लगाई जा सकती। ठीक है, parts of WordPad window, अब उसका पार्ट क्या है देखो, तो ये जो सबसे ऊपर का ये जो आपको ये दिख रहा है जहाँ पर डॉक्यूमेंट लिखा होता है, इसको हम कहते हैं टाइटल बार। ठीक है, हमने नोटपैड के टाइम में भी डिस्कस किया था, ये जो तीन बटन होते हैं, ठीक है, जो एम एस ऑफिस का कोई भी जो आप प्रोग्राम ओपन कर लो तो उसके अंदर ये तीन बटन जो है इसका नाम यही होता है। ठीक है, मिनिमाइज, रीस्टोर और क्लोज। रीस्टोर मैं दोबारा बता दूं, कि जब हम कंप्यूटर जो है वो स्टार्ट करते हैं तो हमारी जो स्क्रीन होती है, ठीक है, जो भी हम प्रोग्राम ओपन कर रहे हैं वो विंडो शेप में ओपन होता है। जब हम इस बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो वो पूरे स्क्रीन पे खुल जाएगा। फिर जब हम दोबारा इस बटन पे क्लिक करेंगे तो वो वापस विंडो शेप में ही आ जाएगी, ठीक है। ये क्लोज का बटन होता है। ये जो आपको काउंटिंग से दिख रही है ये स्केल है, ठीक है, इसको रूल बार कहते हैं। ये ये जो आपको दिख रहा है ये सारा जो डेटा ये दिख रहा है आपको, इसको जो है वो रिबन कहते हैं, ठीक है। ये यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर एंड तक ये सारा जो है वो रिबन है। यहाँ पे हम काम करते हैं, इसको वर्क एरिया बोलते हैं। और लास्ट में, ठीक है, जहाँ से आप जूम कर सकते हो या कितने वर्ड्स वगैरह टाइप के वो सब चीजें जहाँ पर भी लिखी जाती है वो स्टेटस बार होता है, ठीक है। रनिंग वर्डपैड, अब वर्डपैड जो है वो चलाया कैसे जाता है, अभी सिर्फ आप थ्योरी देख लो, हम लास्ट में जब प्रैक्टिकल करेंगे तो सारी चीजों को करके दिखाया जाएगा आपको कि किस तरीके से जो है हमने वर्डपैड जो है वो चलाना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप स्टार्ट बटन पे जाओगे, स्टार्ट पे जाने के बाद ऑल प्रोग्राम्स में जाओगे, फिर एसेसरीज में जाओगे और फिर वर्डपैड पे क्लिक कर दोगे, ठीक है। या फिर दूसरा ऑप्शन है आपके पास, या तो आप सीधा स्टार्ट बटन पे जाओ and type WordPad in search bar. तो जब आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करोगे ना तो आपको एक सर्च बार मिलता है, आप उस पर टाइप कर दो WordPad, click the icon from the list and press enter key, तो आपके सामने वर्डपैड वाला ऑप्शन खुल जाएगा, आप उस पर क्लिक एंटर कर दो और आपका प्रोग्राम जो है वो चल जाएगा, ठीक है। अब हम पेंट के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है। This is inbuilt graphical application of Microsoft Windows seven. तो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज सेवन का ये ग्राफिकल एप्लीकेशन है, ठीक है, जिसमें कि आप जो है वो इमेजेस वगैरह बनाते हैं और क्लिक करके माउस के थ्रू जो है वो काम होगा। We can create drawing और other basic graphical object using this application. हम इस ऐप को यूज करते हुए, इस एप्लीकेशन को यूज करके उस पर जो है वो कोई भी आप ग्राफिकल ऑब्जेक्ट या कोई भी ड्राइंग जो है वो बना सकते हैं, ठीक है। It is also known as M S Paint. तो एम एस क्या है? माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है। तो इसको माइक्रोसॉफ्ट पेंट या एम एस पेंट जो है वो भी बोला जाता है। M S Paint has several tools for drawing and colouring. तो इसमें जो है वो काफी सारे टूल्स दिए होते हैं आपको ड्राइंग के लिए, कलरिंग के लिए। We can edit an existing picture also using this application. अब आपके पास पहले से ही कोई पिक्चर है, आप उसमें अगर चेंज करना चाहो तो आप वो चीज कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है पार्ट्स ऑफ पेंट विंडो। तो बच्चों अगर आपने एक बार किसी चीज का, जैसे हमने वर्ड पैड में भी देखा है ना कि अगर आपको उसके बटन्स या एरियाज वगैरह याद हो गए तो सारा जो है वो लगभग सेम ही है। यहाँ पर देखो सबसे ऊपर वाली लाइन टाइटल बार, ठीक है, सेम जैसा पिछला था, मिनिमाइज, रीस्टोर का बटन और ये क्लोज। फिर जो है यहाँ पर जो आपका एरिया है वो रिबन का एरिया है। ये जो स्केल दिया हुआ है आपको, ठीक है, ये आपका रूल रूल बार है, जहाँ पे काम करना है वो आपका वर्क एरिया होता है। और यहाँ पे सबसे लास्ट वाली जो लाइन होती है उसको हम स्टेटस बार कहते हैं, जहाँ से जूम इन और आउट किया जाता है। ओके, नेक्स्ट है कि पेंट जो है अब वो चलाए चलाते कैसे हैं, चलाया कैसे जाए। सबसे पहले आपने स्टार्ट पे जाना है, ऑल प्रोग्राम्स पे जाना है, फिर एसेसरीज पे जाना है और फिर पेंट पे चले जाओगे। या दूसरा ऑप्शन फिर वही है आपके पास कि आप पहले स्टार्ट बटन पे जाओ, जो सर्च बार होगा उसमें आपने पेंट वर्ड टाइप करना है, ठीक है, और उसके बाद आपके सामने उसका आइकन आ जाएगा, आप उस पर एंटर की करो और आपका पेंट जो है वो खुल जाएगा। नेक्स्ट आपके पास है कैलकुलेटर, ठीक है। कैलकुलेटर जो है वो किस तरीके से वर्क करता है, क्या है यहाँ पे कंप्यूटर में calculator. This application of Microsoft Windows seven is used to do calculation related work. तो ये कैलकुलेशन से रिलेटेड जो भी काम होता है उसको इसमें किया जाता है। We can use this application as we use real calculator. तो बच्चों आप लोगों ने कैलकुलेटर यूज किया हुआ है, है ना, जिस तरीके से आप वो कैलकुलेटर यूज करते हो, ठीक है, उसी तरीके से जो है वो कंप्यूटर में भी जो कैलकुलेटर होता है वो भी सेम वर्क करता है, ठीक है। Its layout and buttons are also similar to real calculator. अब जैसे कि आपका आपके पास जो रियल कैलकुलेटर है उसको जिस तरीके से बटन्स होते हैं या जिस तरीके से उसका डिजाइन होता है, सेम तरीके के बटन और डिजाइन जो होते हैं वो इस कैलकुलेटर में भी है। We can perform calculation up to sixteen digits using this application. ये चीज ध्यान रखना कि हम जो इसमें कैलकुलेशन है वो सिर्फ सिक्सटीन डिजिट्स तक ही जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। पार्ट्स ऑफ कैलकुलेटर, कैलकुलेटर के क्या क्या पार्ट होते हैं, ये चीज मिनिमाइज का है, ठीक है। ये जो सेकंड बटन है वो रीस्टोर का बटन है और जो तीसरा बटन है वो क्लोज का बटन है। जो यहाँ पर आपको व्यू, एडिट और हेल्प लिखा हुआ नजर आ रहा है, ठीक है, इसको हम मेन्यू बार कहते हैं। और बाकी जो है वो आपका ये वाला जो है ये वर्किंग एरिया आ जाएगा, ठीक है। रनिंग कैलकुलेटर, अब कैलकुलेटर जो है वो कंप्यूटर में किस तरीके से चलाएं, तो स्टार्ट पे जाओगे पहले, फिर ऑल प्रोग्राम, फिर एसेसरीज और फिर आप कैलकुलेटर पे क्लिक कर दोगे, ठीक है। या फिर अगेन वही तरीका है, आप स्टार्ट बटन पे जाओ, जो आपका सर्च बार खुलेगा, ठीक है, उसके अंदर आप कैलकुलेटर जो है वो टाइप कर दो। Click the icon from the list and press enter key, और उसके बाद जो है वो आप एंटर की प्रेस कर दो तो आपका कैलकुलेटर जो है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। Using run box, run box जो है वो किस तरीके से चलाया जाता है और होता क्या है। Run box allows the user to open a program by name. तो ये भी जो है आपको एक मतलब कि अलाउ करता है, ठीक है, कि आप प्रोग्राम को उसके नाम से जो है वो चला सके। This option of Windows is very useful for fast opening of programs. ये जो विंडो है, ठीक है, विंडो का जो ये ऑप्शन है ये प्रोग्राम को बहुत जल्दी ओपन कर देता है, instead of navigating through menus. अब जैसे आपने पिछले पढ़ा ना कि सबसे पहले आप स्टार्ट बटन पे जाओ, फिर ऑल प्रोग्राम पे, एसेसरीज पे, तो ये एक लंबा प्रोसेस है, ठीक है। यहाँ पर जो है ये सारी जो झंझट है उससे जो है वो छुटकारा मिल जाएगा।
We can directly run the name of program to run. हम यहाँ पर डायरेक्टली जो है, ठीक है, जब आप रन करोगे तो हम डायरेक्टली यहाँ पर प्रोग्राम का नाम लिखेंगे और उसको जो है हम मतलब ओके करके वहां पे हम अपना उस प्रोग्राम को ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अब रन बॉक्स जो है वो कैसे चलाया जाता है माइक्रोसॉफ्ट विंडोज सेवन में, ठीक है। वैसे तो विंडोज सिर्फ विंडोज सेवन नहीं, इसके ऊपर के जितने भी वर्जन है आप उन सब में इसी तरीके से जो है वो चलाओगे। तो to open run box in Microsoft Windows seven we can use following step. तो हमें ये स्टेप फॉलो करना है। विंडो बटन, ठीक है। विंडो बटन क्या होता है, आप देखोगे कि आपका जो कीबोर्ड है उसमें एक बटन बना होता है, ठीक है, उसके अंदर विंडो का सिंबल होता है, उसको विंडो बटन बोलते हैं, ठीक है। उसको दबा कर रखना है और उसके साथ आपने आर का बटन दबाना है, ठीक है, तो रन बॉक्स जो है वो ओपन हो जाएगा। या दूसरा तरीका है, स्टार्ट बटन पे जाओ और सर्च करो रन, ठीक है। Click the icon from the list and press enter key. जब आपको वो रन का ऑप्शन दिख जाएगा तो आप एंटर की जो है वो प्रेस कर दो, ठीक है। Search box of start menu. Search box क्या होता है, ये जो दिख रहा है आपको जब आप कंप्यूटर का कंप्यूटर के इस बटन पे क्लिक करते हो ना, ये स्टार्ट बटन पे, तो इस तरीके की स्क्रीन ओपन होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये जो बॉक्स दिख रहा है इसको जो है वो हम कहते हैं सर्च बॉक्स, ठीक है। We can use search box of Microsoft Windows seven to search file और प्रोग्राम ऑफ our computer. तो हम किसी फाइल को या किसी प्रोग्राम को सर्च करने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। It can find given file from hard drive. ये जो है वो हार्ड ड्राइव में से जो जो भी हम नाम देंगे उस फाइल को जो है ये ढूंढ सकता है। It is located at the bottom of start menu of Windows seven. तो देखो ये सबसे स्टार्ट मेन्यू जो है वो सबसे नीचे है स्टार्ट बटन के, ठीक है। जो विंडो टेन है, ठीक है, उसमें जो है ये यहाँ पे क्लिक करने पर नहीं आता, बल्कि जो टास्क बार में आपको उसके सामने ही दिखाई देता है, ठीक है। If this bar is missing from the start menu then we can re enable it from. अगर ये स्टार्ट बॉक्स जो है वो आपको कंप्यूटर पे नहीं दिख रहा है तो हम इसको जो है वो दोबारा ला सकते हैं, ठीक है। तो ये हम किस तरीके
If start menu is missing then follow these steps. अगर स्टार्ट मेन्यू जो है वो आपके कंप्यूटर पर नहीं दिख रहा है तो आपको इन स्टेप्स को जो है वो फॉलो करना है, ठीक है। Open the start menu and click control panel, ठीक है। आप सबसे पहले स्टार्ट मेन्यू पर जाएंगे और उसके बाद जो है कंट्रोल पैनल खोलेंगे, ठीक है। Click uninstall program under program, फिर जब प्रोग्राम्स पे क्लिक करके आप उसके अंदर अनइंस्टॉल प्रोग्राम पे जो है वो क्लिक करेंगे, ठीक है। Click turn Windows feature on और ऑफ, उसमें आपको एक ऑप्शन दिया जाएगा turn window feature on और ऑफ का, ठीक है। आपने उस पर क्लिक करना है। Click on check box named window search, जहां पर विंडो सर्च लिखा हुआ होगा उसके चेक बॉक्स पे आपने टिक कर देना है, ठीक है। Click OK to save your changes, उसके बाद लास्ट में आपको ओके का ऑप्शन मिलेगा तो आपने ओके पे क्लिक कर देना है और आपके चेंजेस जो है वो सेव हो जाएंगे, ठीक है। Search box will start showing in start menu after restarting our computer. तो जब हम अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करेंगे तो सर्च बॉक्स जो है वो आपके कंप्यूटर पे शो होना शुरू हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा shutting down computer system. Computer system को किस तरीके से शटडाउन यानी कि बंद किया जाता है। Shutting down a computer is process of turning off the computer system and all our work is over. तो शटिंग डाउन जो है कंप्यूटर का वो प्रोसेस होता है जिसमें जब हमारा कंप्यूटर पे सारा काम हो जाता है तो हम कंप्यूटर को जो है बंद करते हैं, ठीक है। This process is very important because if shutting down is not properly done our data can get lost. तो शटिंग डाउन का जो मतलब कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है शटिंग डाउन का प्रोसेस। अगर हम शट डाउन जो है वो प्रॉपर नहीं करेंगे तो हमारा डेटा जो है वो उड़ सकता है, ठीक है। Improper shutdown can also cause corruption of operating system. अगर प्रॉपर तरीके से कंप्यूटर को शटडाउन ना किया जाए तो जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, वो भी करप्ट हो जाता है। When our work is completed and we want to leave the computer, then following are the options that are available in the shutdown menu. तो जब हमारा काम खत्म हो जाए, ठीक है, या फिर हमने जो है वो कंप्यूटर से जो है वो या हमने कहीं जाना हो, ठीक है, कंप्यूटर को छोड़ने से पहले हम जो है वो शटडाउन के मेन्यू में हमें ये सारे जो ऑप्शंस हैं, ठीक है, जिसमें कि स्विच यूजर है, लॉग ऑफ है, लॉक है, रीस्टार्ट है, स्लीप है, ये सारे ही ऑप्शन जो है वो मिलते हैं। ये सारे ऑप्शन जो है वो पावर मेन्यू ऑप्शन है, ठीक है। We can choose any of them as per our requirement. हमारी जरूरत के हिसाब से हम कोई भी जो है वो ऑप्शन जो है वो चूज कर सकते हैं। These options are as under. तो ये ऑप्शन जो है वो कुछ इस प्रकार है, ठीक है। सबसे पहले हम स्लीप के बारे में देख लेते हैं कि स्लीप जो है वो क्या कहता है। This option of power off menu can be used when we want to leave a computer for some time. अब अगर आपने कुछ देर के लिए जो है वो बस जाना है, ठीक है, जैसे कि आप कंप्यूटर किसी ऑफिस में जो है वो कंप्यूटर में काम कर रहे हो, उन्होंने वॉशरूम जाना है, ठीक है, या बॉस ने बुलाया है किसी चीज किसी मतलब कि कोई बात करने के लिए, तो वो थोड़ी देर के लिए कंप्यूटर को जो है वो छोड़कर जाते हैं, तो वहां पर वो स्लीप कर सकते हैं, ठीक है। During this mode the power of monitor L C D get off and all your data is kept safe. तो यहाँ पर जो मॉनिटर की पावर है वो सेफ हो जाती है, ठीक है, वो बंद हो जाएगी और आपका सारा डेटा जो है वो सेफ रहेगा। When we put a computer into sleep mode then its power remain on. जब हम कंप्यूटर को स्लीप मोड में डाल देते हैं तो पावर जो है वो चलती रहती है, ठीक है। And its power light started blinking, और जिसकी पावर लाइट होती है रेड कलर की सी पी यू में वो ब्लिंक करती है, ठीक है, मतलब आएगी जाएगी लाइट, इस तरीके से ब्लिंक करती है। This blinking red colour L E D on C P U shows that computer is in sleep mode. और ये जो रेड कलर जो एल ई डी जो है वो आपके सी पी यू पे चलेगी, उससे पता चलेगा कि कंप्यूटर जो है वो स्लीपिंग मोड पर है, ठीक है। We can press power button to resume computer from this mode. हम जो है वो पावर बटन को ठीक है। पावर बटन क्या, जिससे आप कंप्यूटर चलाते हैं, ठीक है, उसी बटन को दोबारा से जो है वो चला सकते, प्रेस करेंगे और हमारा कंप्यूटर जो है वो वापस से एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा शटडाउन का। This option of power menu can be used when we have finished all our work. इस ऑप्शन को तब यूज करो जब आपका सारा काम फिनिश हो गया है। When we shut down a computer, all parts of computer system are turned off. जब हम शट डाउन करते हैं तो कंप्यूटर के सारे पार्ट्स जो हैं वो बंद हो जाते हैं and no power remain active in the computer system. और कंप्यूटर सिस्टम में कोई भी पावर जो है वो नहीं होती है, ठीक है। पावर कौन सी? इलेक्ट्रिक पावर, ठीक है। We can switch off the main power supply of computer when it is shut down. जब कंप्यूटर जो है वो हम शट डाउन कर देते हैं तो हम उसका जो मेन पावर सप्लाई है वो बंद कर देते हैं। This process can take some time and we must wait till it is over. ये ये जो शटडाउन का प्रोसेस होता है ना, ये कुछ टाइम ले सकता है, ठीक है, और हमें तब तक इसका वेट करना चाहिए जब तक कि जो है ये हो नहीं जाता, बंद नहीं हो जाता। This process may take time according to the size of data being used. तो आप कितना डेटा जो है वो यूज कर रहे थे, ठीक है, and number of programs currently running, कितना कंप्यूटर में कितने प्रोग्राम्स जो है वो चल रहे थे, उन सब चीजों को देखते हुए ये शटडाउन में लंबा या छोटा टाइम जो है वो ले सकता है, ठीक है। नेक्स्ट, लॉग ऑफ, ठीक है। As we have studied in this chapter that Windows seven allows us to access a computer differently among users. अब आप हमने जो है वो स्टार्टिंग में पढ़ा था कि अलग अलग यूजर जो है वो एक ही कंप्यूटर को ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है। We can keep our data secure from other user with the help of user accounts in it. तो हम अपना डेटा जो है वो दूसरे यूजर से सेफ रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि if we have finished our work and want to leave a computer but another user is there to access the same computer for own work in different user account, then we can use log off option of power menu. अब आपका तो काम खत्म हो गया, लेकिन उसी कंप्यूटर पे जो है वो किसी और ने काम करना है, ठीक है, उसका भी यूजर आईडी उसमें बना हुआ है, तो आपका डेटा वो ना देखे, आपका डेटा वो कॉपी ना करे, इसके लिए जो है वो आप क्या कर सकते हो, आप उठने से पहले अपनी सीट से लॉग ऑफ जो है वो कंप्यूटर को कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका restart. This option of power menu can be used when any new program is installed. जब आप कंप्यूटर में कोई न्यू प्रोग्राम जो है वो इंस्टॉल करते हो या कोई अपडेट करते हो कंप्यूटर सिस्टम पे, ठीक है, तो आप जो है वो रीस्टार्ट का बटन जो है वो प्रेस करेंगे। Sometime when new devices or hardware is attached with computer and it is required to restart our computer. बहुत बार होता है कि हम कोई कंप्यूटर में न्यू डिवाइस लगाते हैं, हार्डवेयर कोई अटैच करते हैं, तो भी हमें जरूरत होती है कि हम कंप्यूटर को रीस्टार्ट करें, ठीक है। In such cases we can use restart option of power menu to shut down our computer and start it again. अब जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है, री मतलब होता है दोबारा, ठीक है। स्टार्ट मतलब होता है चलाना, है ना, स्टार्ट करना। तो जब कंप्यूटर, अगर उस केसेस में जहाँ पे हम चाहते हैं कि कंप्यूटर बंद होके दोबारा से अपने आप स्टार्ट हो जाए, तो हम रीस्टार्ट का बटन जो है वो दबाएंगे। When restart button is pressed then computer automatically gets started after being shut down. तो जब हम रीस्टार्ट का बटन दबाते हैं तो कंप्यूटर जो है वो शट डाउन होने के बाद अपने आप दोबारा जो है वो स्टार्ट हो जाता है, ठीक। तो आइए इस चैप्टर का प्रैक्टिकल जो है वो अब स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये मैं ले आई हूँ आपको अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर, ठीक है। ये देखो, ये मेरा विंडो टेन जो है वो इंस्टॉल है इसमें, ये इसका स्टार्ट बटन है, ठीक है। लेकिन अगर आप विंडोज सेवन में देखोगे तो वो राउंड शेप का होगा और उसके अंदर इसी तरीके का आइकन जो है वो बना होगा, ठीक है। तो क्या फर्क है इसमें, विंडोज सेवन में जो है जब आप इस पर क्लिक करते हो, ठीक है, तो जो आपका सर्च बॉक्स है वो यहाँ पर आपको शो होता है, ठीक है। लेकिन विंडो टेन में जो है वो मेरा सर्च बॉक्स जो है वो टास्क बार पर ही मुझे शो हो रहा है, ठीक है। तो पहले टास्क बार जो है उसको देख लेते हैं कि टास्क बार में क्या क्या चीजें जो है हमने पढ़ी थी, किसको क्या बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारा सर्च बॉक्स हो गया, ठीक है। ये जो है यहाँ पर ये चीजें जो है ये हमारी क्या है, यहाँ पर क्विक लॉन्च आइकन्स है, ठीक है। यानी कि अगर मैं इस पे क्लिक करूंगी तो ये आइकन जो है वो अपने आप ही यहाँ पर खुल जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो प्रोग्राम मेरा एक्टिव है वो ये है, ठीक है, और ये है, ये जो है ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये एक्टिव प्रोग्राम है मेरा। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो ये जो छोटा सा आपको इस तरीके का सिंबल दिख रहा है, ये क्या है मेरा, ये है मेरा सिस्टम ट्रे, ठीक है। इसके बाद अगर मैं नोटिफिकेशन एरिया की बात करूं तो ये मेरा नोटिफिकेशन एरिया है, ये यहाँ पर इसका जो है वो क्लॉक है, ठीक है। तो ये जो हो गया, हमने टास्क बार के बारे में डिस्कस कर लिया। अब हम देखते हैं कि हम प्रोग्राम को जो है वो किस तरीके से चला सकते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं, देखो लगभग सभी प्रोग्राम जो है वो एक ही तरीके से चलेगा, ठीक है। मैं आपको खोल के दिखा भी दूंगी, हम सब प्रोग्राम को अलग अलग जो है वो भी चला कर देख लेंगे, ठीक है।
तो सबसे पहले हम स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, और फिर उसके बाद हम ऑल प्रोग्राम पे क्लिक करेंगे, फिर एसेसरीज, ठीक है, और उसके बाद जो है हम यहाँ पर नोटपैड ओपन करने जा रहे हैं तो नोटपैड पर जो है वो क्लिक करेंगे। यह वर्डपैड के लिए अगर आप वर्डपैड क्लिक करना चाहते हैं यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है, और अगर आप पेंट ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे।
जब आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करते हैं ना, तो ये जो नीचे आपको बार दिख रहा है इसे हम सर्च बार कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ही जो है हम जो भी प्रोग्राम ओपन करना चाहते हैं यहाँ पर उसका नाम लिखेंगे। जैसे मैं नोटपैड ओपन कर रही हूँ तो मैंने यहाँ पर नोटपैड का नाम लिखा, तो यहाँ पे देखो नोटपैड का आइकन जो है वो बन गया, ठीक है। और उस पर आप क्लिक करोगे तो आपका नोटपैड प्रोग्राम ओपन हो जाएगा। इसी तरीके से जब आप इस पर वर्डपैड लिखोगे तो वर्डपैड का आइकन जो है वो सामने आ जाएगा और आप जब आप उस पर क्लिक करोगे तो आपका वर्डपैड जो है वो भी ओपन हो जाएगा। इसी तरीके से आप पेंट के लिए भी कर सकते हैं, ठीक है। अब हम जो है क्या करने, अब हम इसका जो है वो जो वॉलपेपर है, ठीक है, वो चेंज करने जा रहे हैं। इसके लिए आप माउस से राइट क्लिक का बटन दबाएंगे, पर्सनलाइज पे जाएंगे और फिर यहाँ से आप जो है जिस भी तरीके का आपको जो है वो चाहिए आपका वॉलपेपर, आप उस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ से आपका जो है वो ये डेस्कटॉप जो है उसका वॉलपेपर वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। अब हम रन ओपन करने जा रहे हैं। इसके लिए जो है वो आपने अपने कीबोर्ड से स्टार्ट बटन के साथ साथ आर जो है उसको दबाना है, ठीक है। यानी कि आप स्टार्ट बटन को प्रेस करके रखोगे फिर आर दबाओगे तो रन डायलॉग बॉक्स जो है वो आपके सामने आ जाएगा। आप जो भी प्रोग्राम आप ओपन करना चाहते हो, ठीक है, उसका नाम यहाँ पर लिखो और ओके जो है वो क्लिक कर दो। जैसे मैंने यहाँ पे नोटपैड को जो है वो ओपन किया है, इसी तरीके से आप दूसरे प्रोग्राम्स को भी ओपन कर सकते हो, ठीक है।
अब हम इस चैप्टर के बैक एक्सरसाइजेस को सॉल्व कर लेते हैं। Fill in the blanks. Screen appeared after login of computer is called. तो जो स्क्रीन जो है जब आप कंप्यूटर स्टार्ट करते हो तो आपके सामने जो आती है उसको क्या बोलते हैं, तो उसको हम लोग जो है वो डेस्कटॉप बोलते हैं, ठीक है। All the deleted files goes to, जितनी भी फाइल आपने डिलीट की है वो सारी कहाँ जाती है, वो सारी जाती है आपकी रिसाइकल बीन में, ठीक है। Which part of window remains visible all the time when we use other application. कौन सा जो है विंडो का पार्ट जो है वो हर टाइम आपको दिखेगा जब आप कोई भी ऐप जो है या एप्लीकेशन जो है वो चला रहे हैं, तो वो होता है टास्क बार, ठीक है। नेक्स्ट है which one is an example of operating system. Operating system के एग्जाम्पल कौन सा है, वो विंडोज भी होता है, एंड्रॉइड भी होता है और डॉस भी होता है, इसलिए हमने ऑल ऑफ the above पे टिक किया है, ठीक है। To open a file we can double click on, किसी फाइल को ओपन करने के लिए हम उस फाइल पे भी जाके हम उस पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है, या उस फाइल के शॉर्टकट पे भी क्लिक कर सकते हैं, इसलिए दोनों ही आंसर ठीक है, इसलिए मैंने बोथ ए एंड बी जो है उस पर टिक कर दिया है। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं। Write the name of any Windows application. तो हम लोगों ने अभी जो है सबसे लास्ट का जो टॉपिक है, है ना, शटडाउन से पहले, तो हमने जो है वो उसके बारे में ही डिस्कस किया था। तो the name of Windows application are, तो कौन कौन से है, notepad, WordPad, paint, calculator etcetera, ठीक है।
Write the name of any three icons. Three icon के नाम बताने हैं। तो the name of three icons are my computer, network and recycle bin. ठीक है। Write the names of components of a desktop. जो डेस्कटॉप है उसके कौन कौन से पार्ट्स होते हैं उसके बारे में बताना है। तो the component of a desktop are icons होते हैं, वॉलपेपर और task bar. What is the desktop? Desktop जो है वो क्या है? When we start the computer, the first screen that is displayed on computer is called desktop. तो जब हम कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं, जो पहली स्क्रीन हमारे सामने आती है उसको हम डेस्कटॉप कहते हैं। अब हम लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस को भी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, what is operating system? Explain different types of operating system. Operating system क्या होता है और उसके अलग अलग टाइप्स जो है उसको एक्सप्लेन करना है। ठीक है। An operating system is an interface between a computer user and computer hardware. तो कंप्यूटर हार्डवेयर यानी कि जो कंप्यूटर की मशीनरी है वो, और कंप्यूटर यूजर यानी कि जो भी कंप्यूटर को यूज कर रहा है उसके बीच में इंटरफेस है, वो किस तरीके से हार्डवेयर से कनेक्ट होगा। ठीक है, तो वो ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू जो है वो कंप्यूटर हार्डवेयर से कनेक्ट होगा जो भी यूज कर रहा है कंप्यूटर को। It makes a computer hardware working by controlling all the internal process of a computer. ये कंप्यूटर के हार्डवेयर को कंट्रोल करता है, ठीक है, और उस पे जो है उसके अकॉर्डिंग जो है वो काम करता है। Different type of operating system जो है वो है Windows, Linux, DOS, Android, Symbian etcetera. What is task bar? Explain the functions of its part. Task bar क्या होता है, इसके पार्ट्स के जो फंक्शन है वो बताने हैं, ठीक है, यानी कि उसके पार्ट्स क्या क्या काम करते हैं। तो task bar is located at the bottom of the screen. जो टास्क बार होता है वो सबसे नीचे की साइड होता है, ठीक है, स्क्रीन की। This bar is a part of operating system. ये ऑपरेटिंग सिस्टम का ही पार्ट होता है। It allows us to start a program using start menu. ये हमें जो है वो अलाउ करता है कि हम स्टार्ट मेन्यू पे क्लिक करके अपना प्रोग्राम जो है वो चला सकते हैं। This bar always remains visible during working in any application. और ये पार्ट जो है वो हमेशा जो है वो आपको दिखेगा, चाहे आप कोई भी एप्लीकेशन जो है वो चला रहे हो। We can navigate through active program using task bar. हम इसके थ्रू जो है वो प्रोग्राम को स्विच भी कर सकते हैं। अगर दो तीन फाइल्स हमारी खुली हुई है तो हम उस दूसरे प्रोग्राम को भी खोल सकते हैं साथ ही। Function of task bar parts are, तो उसके जो टास्क बार के जो पार्ट्स हैं उसका फंक्शन क्या है। सबसे पहला स्टार्ट बटन मिलेगा आपको। We can start any application and program with the help of start button. हम कोई भी प्रोग्राम जो है या कोई भी एप्लीकेशन जो है वो चला सकते हैं स्टार्ट बटन से। It is the first item on task bar. सबसे पहला जो है वो आइटम होता है ये टास्क बार का। It is having logo of Windows on it. तो ये एक सर्कल सा बना होता है, इसके ऊपर विंडो का लोगो बना होता है, ठीक है। Quick launch bar. Quick launch bar क्या है? This section of the task bar enable us to launch program without locating them from start menu. तो यहाँ पे जो है वो छोटे छोटे आइकन्स बने होते हैं प्रोग्राम के, ठीक है, सीधा उस पर क्लिक करो और आपका प्रोग्राम जो है वो ओपन हो जाएगा। It is located next to the start button, और ये स्टार्ट बटन के अगले उसके आगे होते हैं, ठीक है। फिर आ जाता है आपका system tray. It is located at right side of the task bar. Task bar की ये राइट साइड में होता है। It contain miniature icons for easy access to system function such as fax, printer, modem, volume etcetera. तो इसमें जो है वो कुछ इस तरीके के जो है वो फंक्शंस जो है वो होते हैं, जैसे कि फैक्स हो गए, प्रिंटर हो गया, मॉडम, वॉल्यूम वगैरह अप करना है आपने, स्लो करना है तो वो आप चेंजेस कर सकते हो। फिर है notification area. This area is a part of the task bar that provides notification and status of device. तो ये जो है नोटिफिकेशन एरिया, नाम से पता चल रहा है कि आपको नोटिफिकेशन देगा या डिवाइस का स्टेटस बताएगा, ठीक है। It can also be used to display icon. ये आइकन्स को भी डिस्प्ले करता है for system and program feature that are not kept that are not on the desktop, जो कि डेस्कटॉप पे नहीं है उस आइकन्स और प्रोग्राम को ये उसके फीचर्स को शो करता है। Clock, at the end of the task bar clock is displayed. तो एंड में जो है वो जो है क्लॉक शो किया जाता है जिसमें डेट और टाइमिंग दोनों ही चीज जो है वो शो की जाती है, ठीक है। We can change time and date by clicking on it. हम जो है जब हम इस क्लॉक पे क्लिक करेंगे तो हम क्लिक करने के बाद जो स्क्रीन ओपन होगी उसके अकॉर्डिंग उस पर जो है हम अपना टाइम और डेट जो है वो चेंज कर सकते हैं। It requires administration access to change the time और डेट। तो जो भी एडमिनिस्ट्रेटर होगा, ठीक है, वो ही जो है वो ये काम जो है वो कर पाएगा क्योंकि उसके पास उसका पासवर्ड होगा, ठीक है। एक्टिव प्रोग्राम्स, जो एक्टिव प्रोग्राम नाम से पता चल रहा है जो प्रोग्राम पे आप काम कर रहे हो। This area of task bar is between quick access bar and system tray area. तो ये क्विक एक्सेस बार और सिस्टम ट्रे एरिया के बीच का पार्ट होता है। In this area of task bar all the active programs appeared as an icon. तो यहाँ पे जितने भी प्रोग्राम आप चला रहे हो वो सारे आइकन के फॉर्म में शो होते हैं and we can easily navigate among them. और हम उसमें एक दूसरे प्रोग्राम में जो है या स्विच कर सकते हैं या दूसरे प्रोग्राम को चला सकते हैं, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है what do you mean by icon. आप आइकन से क्या समझते हैं? Explain any three desktop icon. और तीन डेस्कटॉप आइकन को एक्सप्लेन करना है आपने। तो icons are small picture on desktop. तो आइकन जो होते हैं वो छोटे छोटे पिक्चर होते हैं डेस्कटॉप पर। Icons act like a button to access a program, folder और फाइल। और ये एक बटन की तरह काम करते हैं, ठीक है, किसी फाइल को ओपन करने के लिए, फोल्डर या किसी प्रोग्राम को ओपन करने के लिए। To open a folder और file we have to click on its icon twice. किसी प्रोग्राम को ओपन करने के लिए हमें उस पर जो है वो डबल क्लिक करना होता है, ठीक है। This operation is called double click. और ये जो दो बारी क्लिक किया ना इसको डबल क्लिक बोलते हैं। Some example of icon showing on desktop are as under. तो कुछ आइकन्स के जो है एग्जाम्पल वो ये है। My computer, this icon is used to access all the H D D drive. तो ये जो my computer जो है ये आपके सभी हार्ड डिस्क ड्राइव तक पहुंच जो है वो आपकी करता है, ठीक है। जितनी भी रिमूवेबल मीडिया है जैसे कि आपका पेन ड्राइव हो गया, सी डी, डी वी डी, वहां तक, और other places present in a computer system या दूसरे जो प्लेसेस है जैसे सी ड्राइव हो गया, डी ड्राइव हो गया, तो आप my computer के थ्रू पहुंच सकते हो। When we click on this icon, जब हम इस आइकन पे क्लिक करते हैं, a new window opens and all item can be accessed by double clicking on them. तो एक नई विंडो खुल जाती है, ठीक है, और आप उस पर जो है वो डबल क्लिक करके उसको ओपन कर सकते हैं।
सेकेंड है network. This icon is used to access a network location. तो ये जो है एक नेटवर्क लोकेशन तक पहुंचने के लिए जो है वो यूज किया जाता है। This icon is used when a local area network is designed and our computer is connected to it. तो ये एक लोकल एरिया नेटवर्क अगर डिजाइन किया गया है, ठीक है, जैसे किसी एक बिल्डिंग में बैंक हो गया है ना, तो बच्चों ये आंसर, ये जो टॉपिक है ना, ये मैंने डिटेल में आपको जो है वो चैप्टर के स्टार्टिंग में ही समझा दिया था, तो बस मैं यहाँ पर इसको समराइज कर रही हूँ, ठीक है। अगर आपको फिर भी दिक्कत आती है तो आप स्टार्टिंग से वीडियो जो है वो देखें, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आइकन जो है लैन जो है अगर आपने बिल्ड किया हुआ है वहां पर, ठीक है, तो जो है और आपका कंप्यूटर उससे कनेक्टेड है तो वहां पे नेटवर्किंग जो है वो काम करेगा। We can share our data and other resources through this icon. हम लोग अपना डेटा शेयर कर सकते हैं या जो दूसरे रिसोर्सेज हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि बैंक में जो है वो दो या तीन प्रिंटर होते हैं, सारे जितने भी स्टाफ होते हैं वो सब अपने अपने डेस्क से जो है वो प्रिंट का कमांड देते हैं, तो किस तरीके से रिसोर्सेज यूज किया जा रहा है ना, वो नेटवर्किंग के थ्रू हो रहा है। All the connected computer can be accessed from this icon too. जितने भी कंप्यूटर कनेक्टेड हैं इससे वो सब जो है वो उस वहां तक मतलब उससे कनेक्टेड होते हैं, वो इस आइकन के थ्रू जो है वो कनेक्ट कर सकते हैं। Recycle bin, this icon looks like a dustbin. ये जो आइकन होता है ये डस्टबिन की तरह ही दिखता है। It works like a dustbin also, और ये काम भी उसका डस्टबिन की तरह ही होता है। As it contains all the deleted files, folder, icon etcetera, क्योंकि इसके अंदर जितनी भी फाइल हम डिलीट करते, फाइल, फोल्डर, आइकन जो भी हम डिलीट करते हैं वो सब इसमें चला जाता है, ठीक है। When we delete any item then it is move to recycle bin by default. तो जब हम किसी भी चीज को जो है वो डिलीट करेंगे तो बाय डिफॉल्ट वो किसमें जाएगा, रिसाइकल बिन में जाएगा। If we delete any item accidentally, अगर हमने कोई गलती से कोई आइटम जो है वो डिलीट कर दिया है, ठीक है, या कोई प्रोग्राम डिलीट कर दिया है, then we can restore the deleted item. तो हम उस प्रोग्राम को रिस्टोर कर सकते हैं, वापस ला सकते हैं। Item from recycle bin any time, ठीक है, किसी भी टाइम जो है हम उसको वापस ला सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, explain the different options of shutting down a computer system. Shutting down computer system के जो शटडाउन का सिस्टम है उसमें कौन कौन से ऑप्शन है उसको एक्सप्लेन करना है। तो सबसे पहला उसमें ऑप्शन आता है आपका sleep. This option is power off menu, can be used when we want to leave a computer for some time. ये पावर ऑफ किया जाता है इसके थ्रू, ठीक है। जब हम कंप्यूटर को कुछ देर के लिए जाना चाहते हैं छोड़कर तो हम स्लीप मोड पे छोड़ देते हैं कंप्यूटर को। When we put a computer into sleep mode then its power remain on. तो जब हम स्लीप मोड पे छोड़ते हैं तो इसका पावर जो है वो चलता रहता है, ठीक है, और इसके सी पी यू पर जो है वो रेड लाइट जो है वो ब्लिंक होती है, ठीक है, तो इससे पता चल जाता है हमें कि ये स्लीपिंग मोड पर है। सेकंड ऑप्शन होता है शटडाउन का। This option of power menu can be used when we have finished all our work. तो ये सेकंड ऑप्शन जो है वो तब यूज करोगे आप जब आपने अपना सारा काम जो है वो फिनिश कर लिया है, ठीक है। When we shut down a computer all parts of computer system are turned off. तो जब हम शट डाउन करते हैं तो कंप्यूटर के सारे पार्ट्स जो होते हैं वो बंद हो जाते हैं। And no power remains active in the computer system, और उसको कोई पावर नहीं मिल रहा, that means कोई इलेक्ट्रिसिटी जो है उस तक नहीं पहुंच रही है, ठीक है।
फिर है आपका log off. We can keep our data secure from other users with the help of user accounts in it. तो जो थर्ड ऑप्शन है उसमें क्या होता है कि हमें पता है कि जब हम कम, जो यूजर आईडी जो है अलग अलग बनी हुई है, एक ही कंप्यूटर को काफी सारे यूजर जो है वो चला सकते हैं, ठीक है। तो जब हमें हमारा काम फिनिश हो जाता है और हमें पता है कि हमारे आने के बाद जो है हम मतलब हमारा काम खत्म होने के बाद कोई दूसरा जो है उस कंप्यूटर को ऑपरेट करने वाला है, ठीक है, तो हम अपना डेटा उससे सेव करने के लिए जो है हम कंप्यूटर को लॉग ऑफ कर देते हैं, ठीक है। फिर है restart. When any new program is installed or any updation in the system is done, जब कोई न्यू प्रोग्राम आप कंप्यूटर में डालते हो या कोई अपडेट करते हो, sometime when new device or hardware is attached with computer and it is required to restart our computer. बहुत बार होता है कि हम कोई न्यू डिवाइस लगाते हैं अपने कंप्यूटर में या हार्डवेयर कोई अटैच करते हैं, तो हमें जरूरत होती है कि हम कंप्यूटर को बंद करके दोबारा स्टार्ट करें, ठीक है। तो ऐसे केसेस में जो है वो क्या किया जाता है, रीस्टार्ट मोड पर जो है वो किया कंप्यूटर को भेज दिया जाता है। उसमें क्या होता है, in such cases we can use restart option of power menu to shut down our computer and start it again. तो जो है इस, इस केस में क्या होगा कि पहले कंप्यूटर जो है वो शट डाउन हो जाएगा, उसके बाद दोबारा ही कंप्यूटर अपने आप चलने लगेगा, ठीक है। एक्टिविटी दी गई है आपको, आपने इन आइकन्स के नाम बताने हैं। तो ये नोटपैड का आइकन है, ठीक है, ये पेंट का हो गया आपका, ये कैलकुलेटर, ये my computer, ये नेटवर्क का है, रिसाइकल बिन और स्टार्ट बटन। तो बच्चों यहाँ पर ये चैप्टर आपका हो गया है फिनिश। इन केस कोई भी डाउट आपको रह गया है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। Thank you very much.